नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। नजर डालेंगे पांच मिनट में पच्चीस खबरों पर। madhya Pradesh के सीधी में बड़ा हादसा हुआ। यात्रियों से भरी बस नहर में गिर गई। नहर से 18 लोगों के शव निकाले गए। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अधिकारियों से पूरी जानकारी ली और बाणसागर डैम से नहर का पानी रोकने के आदेश दिए ताकि नहर में पानी कम हो जाए और राहत का काम तेजी से हो सके। Ayodhya की Shriramjanmbhoomi में विराजमान रामलला को Basant Panchami के मौके पर खास पहनावा पहनाया जाएगा। इस मौके पर खादी से बने कपड़े तैयार किए गए हैं, जिनको बीते दिन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को सौंप दिया गया। आज सप्ताह के दूसरे कारोबारी दिन शेयर बाजार तेजी के साथ खुला। Bombay Stock Exchange का प्रमुख इंडेक्स सेंसेक्स तीन सौ आठ दशमलव एक सात अंक की तेजी से के साथ बावन हजार चार सौ बासठ दशमलव तीन शून्य के स्तर पर खुला। वहीं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी छप्पन दशमलव पाँच सात अंक यानी फीसदी की तेजी के साथ पंद्रह हजार तीन सौ इकहत्तर दशमलव चार पाँच के स्तर पर खुला। chamoli में तपोवन सुरंग से मिले दो और शव, जिसके बाद मृतकों की संख्या बढ़कर हुई अट्ठावन, जबकि अब भी एक सौ छियालीस लोग लापता। पश्चिम बंगाल में चुनावी माहौल के बीच आरएसएस प्रमुख Mohan Bhagwat ने फिल्म अभिनेता Mithun chakrabarty से मुंबई में मुलाकात की। बंगाल विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी चेहरे की तलाश में है। ऐसे में आरएसएस प्रमुख की मिथुन से मुलाकात को भी काफी अहम माना जा रहा है। आज से देश भर में सभी गाड़ियों के लिए FASTag अनिवार्य हो गया है। FASTag नहीं होने पर आपको toll plaza पर भारी भरकम जुर्माना भरना पड़ सकता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Basant Panchami के दिन श्रावस्ती के महान योद्धा राजा सुहेलदेव की प्रतिमा निर्माण का वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए शिलान्यास किया। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी इस दौरान मौजूद रहे। प्रधानमंत्री ने बहराइच की चित्तौरा झील के विकास कार्यों का भी शिलान्यास किया। यूपी गेट पर चल रहे किसान आंदोलन में गर्मी से निपटने की तैयारी में किसान जुटे। किसानों की तरफ से गर्मी से बचने के लिए कूलर मंगाए जा रहे हैं। वहीं किस बिजली व्यवस्था के लिए किसान अस्थायी कनेक्शन के लिए विद्युत निगम में आवेदन करेंगे। देश में कोरोना के नए मामलों में तेजी से गिरावट आ रही है। हालांकि केरल और महाराष्ट्र के आंकड़े परेशान करने वाले हैं। इन दोनों राज्यों से ही देश के सत्तर फीसदी मामले दर्ज किए जा रहे हैं। भारत में पिछले चौबीस घंटे में नौ हजार एक सौ इक्कीस नए मामले सामने आए, जबकि इक्यासी लोगों की जान गई। गुजरात के पंचमहल जिले की गोधरा स्टेशन पर साबरमती एक्सप्रेस ट्रेन से एक कोच में भीड़ द्वारा आग लगाए जाने के मामले के मुख्य आरोपी रफीक हुसैन भट्टू को गोधरा शहर से गिरफ्तार कर लिया गया है। करीब उन्नीस साल पहले हुई इस घटना में उनसठ कार सेवकों की मौत हो गई थी।
किसान आंदोलन में निकाली गई ट्रैक्टर रैली के दौरान लाल किले पर हुई हिंसा के मामले में गिरफ्तार दीप सिद्धू की पुलिस कस्टडी बढ़ा दी गई है। दीप सिद्धू को क्राइम ब्रांच की सात दिन की कस्टडी में सौंप दिया गया है। इससे पहले 9 फरवरी को दीप सिद्धू को सात दिन की पुलिस कस्टडी में भेजा गया था। बिग बॉस 14 की कंटेस्टेंट और बीजेपी नेता सोनाली फोगट के हिसार स्थित घर में चोरी हो गई। रिपोर्ट के मुताबिक उनके घर से चोर 10 लाख रुपए की ज्वेलरी, नकदी और लाइसेंसी रिवॉल्वर लेकर गायब हो गए। फिलहाल पुलिस मामले की जांच कर रही है। कश्मीर में आतंकियों ने हमला किया। सीआरपीएफ के काफिले को निशाना बनाकर विस्फोट किया गया। जानकारी के मुताबिक हमले में किसी के हताहत होने की कोई सूचना नहीं। वहीं कुछ स्थानीय लोगों की गाड़ियों को नुकसान पहुंचा है। लगातार आठवें दिन बढ़ी डीजल पेट्रोल की कीमत। बीजेपी सांसद महेंद्र सिंह सोलंकी बोले, लोगों की आमदनी भी तो बढ़ी। कांग्रेस बोली, विराट से ज्यादा सरकार पेट्रोल में सेंचुरी मारने वाली है। madhya Pradesh के गुना जिले में एक आदिवासी महिला को तालिबानी सजा दिए जाने का गंभीर मामला सामने आया। महिला अपने पहले पति को छोड़ दूसरे पति के साथ रह रही थी। इसी वजह से उसे सजा के तौर पर कंधे पर एक बच्चे को बैठाकर तीन किलोमीटर तक पैदल चलाया गया। ऑस्ट्रेलिया की संसद में एक महिला के साथ दुष्कर्म करने का मामला सामने आया, जिसके बाद प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन ने महिला से माफी मांगी और मामले की जांच के आदेश दिए हैं। महिला ने आरोप लगाया है कि संसद परिसर में ही उसके साथ दुष्कर्म किया गया था। आज Basant Panchami के दिन बद्रीनाथ धाम के कपाट खुलने की तारीख का ऐलान कर दिया गया है। भगवान बद्री विशाल के कपाट श्रद्धालुओं के लिए 18 मई से सुबह चार बजकर पंद्रह मिनट पर खोल दिए जाएंगे। गाड़ू घड़ा यात्रा 29 अप्रैल को सुनिश्चित की गई है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने पुलवामा आतंकी हमले की दूसरी बरसी के बाद एक बार फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को घेरा। राहुल गांधी ने पूछा, प्रधानमंत्री मोदी बताएं कि कार्रवाई योग्य खुफिया जानकारी की अनदेखी क्यों की गई। पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव से पहले मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने मां किचन योजना की डिजिटल तरीके से शुरुआत की, जिसके तहत राज्य सरकार निर्धनों को पांच रुपए में खाना देगी। इस योजना के तहत लोगों को पांच रुपए में थाली में चावल, दाल, एक रोटी और अंडा करी मिलेगी। कोरोना वैक्सीन के टीकाकरण विकसित होने के बाद अब नाक से दी जाने वाली वैक्सीन के ट्रायल की तैयारी की जा रही है। भारत बायोटेक और आईसीएमआर के साझा तौर पर विकसित इस एक खुराक वाली नई वैक्सीन के ट्रायल की तैयारी शुरू कर दी गई है। जल्द फिल्म राधेश्याम में बड़े पर्दे पर दिखाई देने वाले साउथ फिल्मों के सुपरस्टार प्रभास आजकल आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं। बाहुबली फेम प्रभास एक हजार करोड़ रुपए के कर्ज में डूबे हुए हैं। बॉलीवुड अभिनेत्री दिया मिर्जा शादी के बाद जब पहली बार कैमरे के सामने आई तो वो बला की खूबसूरत लग रही थी। दिया अपने घर पर कुछ करीबी लोगों की मौजूदगी में वैभव रेखी के साथ शादी के बंधन में बंध गई हैं।
टीवी एक्ट्रेस और बिग बॉस फेम हिना खान ने सगाई कर ली है, जिसके बाद अब सोशल मीडिया पर उनकी अंगूठी पहने हुए फोटो तेजी से वायरल हो रही है। हिना खान ने फोटो शेयर करते हुए लिखा, वैलेंटाइन डे पर इससे खूबसूरत और क्या हो सकता है। बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन ने फिल्म इंडस्ट्री में अपने बावन साल पूरे कर लिए हैं। ट्विटर पर पोस्ट शेयर करते हुए महानायक ने लिखा, आज ही के दिन फिल्म इंडस्ट्री में प्रवेश किया था। इंडिया ने चेन्नई टेस्ट में शानदार जीत दर्ज की है। इंडिया ने इंग्लैंड को 317 रन से हराकर न सिर्फ सीरीज में एक-एक से बराबरी कर ली है, बल्कि पहले मैच में 227 रन से मिली हार का बदला भी ले लिया है। पाँच मिनट पच्चीस खबरों में बस इतना ही, लेकिन देश दुनिया के और तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.